हेलो बच्चों, मैं Usha Sharma, Victorious International School Atrauli Aligarh से। इस वीडियो में हम क्लास टेंथ में गद्यखंड चैप्टर टेन Netaji ka chasma जो रिमेनिंग पार्ट है उसकी रीडिंग करते हैं। ओके, यस देखिए जो पार्ट बचा है उसे देखिए आप। यस यस देखिए बेटा, इस पाठ में किस विषय में बताया गया है? देशभक्ति के विषय में कि लोग किस किस तरह से अपनी देशभक्ति के देशभक्ति को व्यक्त करते हैं। ओके, इस पाठ में चश्मा लगाया जा रहा है मूर्ति के ऊपर। यस देखिए, क्या मतलब, क्यों चेंज कर देता है? चेंज यानी चश्मा क्यों चेंज, बदल क्यों देता है बार बार? हालदार साहब अब भी नहीं समझ पाए। कोई ग्राहक आ गया, ग्राहक यानी ग्राहक आ गया समझो, उसको चौड़े चौखट चाहिए यानी फ्रेम चौड़े चौखट का चाहिए, तो कैप्टन किधर से लाएगा? हाँ, उसको मूर्ति वाला दे दिया, उधर दूसरा बिठा दिया। क्या कहा पान वाले ने कि चश्मे वाला है, उसने अपने ग्राहक को वो उतार के दे दिया और दूसरा इस मूर्ति को लगा दिया। अब हालदार साहब को बात कुछ कुछ समझ में आई। एक चश्मे वाला है जिसका नाम कैप्टन है, उसे नेताजी की बगैर चश्मे वाली मूर्ति बुरी लगती है, बल्कि आहत करती है, उसे दुखी करती है। मानो चश्मे के बगैर नेताजी को असुविधा हो रही होगी। ऐसा कौन विचारता था मन में? जो चश्मे वाला, जो बेचने वाला है कैप्टन। इसलिए वह अपनी छोटी सी दुकान में उपलब्ध गिने चुने फ्रेम में से फ्रेम नेताजी की मूर्ति पर फिट कर देता है। लेकिन जब कोई ग्राहक आता है और उसे वैसे ही फ्रेम की दरकार होती है, यानी आवश्यकता होती है जैसा मूर्ति पर लगा है, तो कैप्टन चश्मे वाले, जो चश्मा लगा हुआ है मूर्ति पर, चश्मे वाला मूर्ति पर लगा फ्रेम संभवतः नेताजी से क्षमा मांगते हुए लाकर ग्राहक को दे देता होगा और बाद में नेताजी को दूसरा दूसरा फ्रेम लौटा देता है। वाह भाई, खूब, क्या आइडिया है। लेकिन भाई एक बात अभी भी समझ नहीं आई। हालदार साहब ने पान वाले में हालदार साहब ने पान वाले से पूछा, नेताजी का ओरिजिनल चश्मा कहाँ गया? यस, पूछा कि जो चश्मा था ओरिजिनल वह कहाँ है? पान वाला दूसरा पान मुंह में ठूंस चुका था। दोपहर का समय था, दुकान पर भीड़ भाड़ अधिक नहीं थी। वह फिर आंखों ही आंखों में हंसा। उसकी तोंद थिरकी, कत्थे की डंडी फेंक पीछे मुड़कर उसने नीचे पीक थूकी और मुस्कराता हुआ बोला, मास्टर बनाना भूल गया कि जिसने इसे बनाया है मूर्ति को, उसने चश्मा बनाया ही नहीं। पान वाले के लिए यह एक मज़ेदार बात थी, लेकिन हालदार साहब के लिए चकित और द्रवित करने वाली, यानी यह ठीक ही सोच रहे थे। मूर्ति के नीचे लिखा, मूर्तिकार मास्टर मोतीलाल वाकई कस्बे का अध्यापक था। बेचारे ने महीने भर में मूर्ति बनाकर पटक देने का वादा कर दिया होगा। यानी चश्मा क्यों नहीं बनाया कि मूर्ति को बहुत जल्दी में बनाया गया होगा। बना भी ली होगी, लेकिन पत्थर में पारदर्शी चश्मा कैसे बनाया जाए, कांच वाला यह तय नहीं कर पाया होगा, या कोशिश की होगी और असफल रहा होगा, या बनाते बनाते कुछ और बारीकी के चक्कर में चश्मा टूट गया होगा। कौन सोच रहा है ये? हालदार साहब। या पत्थर का चश्मा अलग से बनाकर फिट किया होगा और वह निकल गया होगा। उफ। हालदार साहब को यह सब कुछ बड़ा विचित्र और कौतूहल भरा लग रहा था। इन्हीं ख्यालों में खोए खोए पान के पैसे चुकाकर चश्मे वाले की देशभक्ति के समक्ष नतमस्तक होते हुए वह जीप की तरफ चले। किसकी तरफ नतमस्तक हुए? जो कैप्टन पान वाला था, कि उसकी यह भी क्या है, एक प्रकार की देशभक्ति ही है। फिर रुके, पीछे मुड़े और पान वाले के पास जाकर पूछा, क्या कैप्टन चश्मे वाला नेताजी का साथी है या आज़ाद हिंद फौज का भूतपूर्व सिपाही? क्या पूछा है, कौन है वो? या तो आज़ाद का जो नेताजी हैं उनका मित्र है या जानने वाला है या कोई सिपाही है। पान वाला नया पान खा रहा था। पान पकड़े अपने हाथ को मुंह से डेढ़ इंच दूर रोक कर उसने हालदार साहब को ध्यान से देखा, फिर अपनी लाल काली बत्ती से देखी और मुस्कुराकर बोला, नहीं साहब, वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल, वो देखो वह आ रहा है, आप उसी से बात कर लो, फोटो वोटो छपवा दो उसका कहीं। क्या कहा उसने पान वाले ने? क्या आप उसका फोटो छपवा दीजिए कहीं। और जो मुझसे आप पूछ रहे हैं चश्मे के विषय में, उस पान वाले से पूछिए। पान वाले से नहीं, ये, ये जो चश्मा बेचने वाला है, ऐसा पान वाले ने कहा था कि वो कैप्टन आ रहा है, आप उसी से पूछ लीजिए। तो ये बेटा क्या था उसके कैप्टन का, एक तरह की देशभक्ति थी जो उसने अपनी मन की भावनाओं को चश्मा लगाकर व्यक्त की है। ओके बेटा, सो बाय बेटा।